Rajasthan में लोकसभा चुनाव के दूसरे चरण के प्रचार के समाप्त होने के बाद भाजपा के राजस्थान प्रभारी प्रकाश जावड़ेकर ने मीडिया से बात की। जावड़ेकर ने congress पर हमला करते हुए कहा कि congress मतलब झूठ और congress मतलब लूट। जावड़ेकर ने कहा कि congress राज में भ्रष्टाचार का बोलबाला रहा था और इसी दौरान जावड़ेकर ने दावा किया कि उनकी पूरे देश में तीन सौ से भी ज्यादा सीटें आ रही है। वहीं राजस्थान में मिशन पच्चीस को भाजपा पूरा कर रही है क्योंकि जनता modi को पसंद कर रही है। इस दौरान जावड़ेकर ने राहुल गांधी के बयान पर भी पलटवार किया और ये भी कहा कि congress राज में संवैधानिक संस्थाओं को तहस नहस किया गया था।
पच्चीस चुनाव क्षेत्र में, लोकसभा क्षेत्र में पचास हजार बूथों पर बहुत जबरदस्त तरीके से ये चुनाव प्रचार संपन्न हुआ। प्रधानमंत्री जी की आठ सभाएं हुई, अमित शाह जी की चार, राजनाथ जी की चार, योगी जी की चार और vasundhara जी की अड़तीस सभाएं लोकसभा चुनाव में हुई। रोड शोज चौदह हुए। आज आखिर में सनी देओल के और तीन रोड शोज हुए थे। नई ताकतें हमसे जुड़ी। राष्ट्रीय लोकतांत्रिक पार्टी बेनीवाल के नेतृत्व में आई, वो खुद एक नागौर से लड़ रहे हैं और बाकी चौबीस जगह उन्होंने बहुत प्रचार किया। बैसला, किरोड़ीलाल बैसला हमारे पास आए और सभी समाज का, सभी वर्गों का जबरदस्त समर्थन भारतीय जनता पार्टी को मिला। अभी जो पहले राउंड में तेरह सीटों का चुनाव हुआ है, हमें पूरा यकीन है कि तेरह के तेरह सीटें हम जीत रहे हैं और ये congress भी रियलाइज कर चुकी है। अब जो दूसरी फेज होगी उसमें भी बारह के बारह सीटें हम जीतेंगे। पच्चीस सीटों का पिछला रिकॉर्ड हम कायम रखेंगे और एक जबरदस्त विजय की ओर भारतीय जनता पार्टी जा रही है। देश भर में इस बार तीन सौ के पार सीटें।